hey guys good morning Welcome to my new vlog so guys मैं तीन चार दिन से ब्लॉग बना रहा था तेन चार दिन से मेरे एक्जाम चल रहा है तो मेरा सिता महां आना चना लग रहा है तो मैं ब्लोग शूट तो कर रहा था लेकिन अफलोड नहीं कर रहा था क्याकिदि अफलोड करने से पैले इसे विदि भी करना पड़ता है तो आज यह ब्लॉग में डालूंगा तो किसों में बता रहा हूं मेरा ओनर्स का पेपर हो गया है और वाकि तीन पेपर और बचा हुआ है जो 20 सारी को है और 27 को है और 24 सारी को है तो घाइस यह मेरा पहला ब्लॉग होगा गाओं का पहला गाओने क सपोर्ट कीजिए आप लोग के सपोर्ट की मिना कोई मोटीव नहीं मिलता है हमें तो सपोर्ट कीजिए और यह ब्लॉग जरूर देखिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद इतना टाइम राय कर मुझे सुनने के लिए धन्यवाद तो गाइस में आ गया हूँ सुरसंड और यहां पर एक दोस्त ही है दोस्त से बरकर है जिन्होंने मेरा काम क्या कॉलेच से एड्मिट कार लेकर उनका घर यहीं पर है वो यहां पर रखे हुए हैं यहीं पर लेंगे तो फ्रेंड्स आ चुका हूँ आज सेकेंड हिस्ट्री के एक्जाम देने हैं सेंडर के पास में ही हूँ पांच मिट का रास्ता है यहां से हम पैदल जाते हैं अरेस्स मुला को बाइड के बाइड है यह वाला है लेकिन इस गेट से नहीं जाने देता है उस गेट से जाएंगे हम और आज उन्होर्स का पेपर अच्छे से चला जाए भगवान से ही प्रार्तना है यह फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग वेलकम टो माई नीव ब्लॉग शुकल मैंने आपको दिखाया है था कि मैं कॉलेज गया था एड्मिट कार्ट लेने तो लेकर आ गया हूं और अभी आज है 12 तारीक आज मेरा ओनर्स का पेपर है और मैं ओटो में बैठ गया हूं और यह बस चलने ही वाला है और मैं जल्दिस जल्दिस आठ सारे आठ बरते में मुझे पहुंचना है तो मैं अपना यह एड्मिट कार्ड और और यह केस पेपर पढ़ते हुए जा रहा हूं अब सब भगवान के उपर है क्योंकि मैं तो परहा है हूं नहीं चले फिर बताता हूं एक्जाम कैसा गया एक्जाम देने के बाद बारा बज़े में छोटूंगा एक्जाम दे करके तब तक के लिए बाए सो मैं यहां सुरसंड चौक पर बैठा हुआ हूँ और यहीं पेडमिंट कार्ड में लेकर आने वाले हैं रिस्सी मिस्रा करके है नाम उनका और यहां से फिर बस लेंगे बस से फिर कूपरी और कूपरी से फिर अपने खाल माज़वपूर कॉलेज यहां से दस मिट लगता है जाने में लेकिन यह मैं इनको बोला तो यह लेकर रखे थे हैं यह गाईस बॉड मॉर्निंग वेलकम को माई निव व्लॉग सो ऐसे हो तो चुका है दिन लेकिन गुड मॉर्निंग से ही दिन का सुर्वात करना चाहिए तो मैं मुंबई स क्यों से लॉट आया हूं तो कि मेरा चाम है तो उसी का इड़मिट कारण लेने के लिए मैं कॉलेज आ रहा हूं कॉलेज तूर्संड में है और मैं अभी तुपरी पहुंच चुका हूं तो यहां से हॉल के पास से मुझे बस लेना होगा फुटसंड के लिए तो आया हूँ और माफी चाहता हूँ मैं दो तीन मेहने से ब्लॉग नहीं बना पा रहा था उसके लिए माफ किजेगा और लेकिन अब गाउं में हूँ तो आप ब्लॉग बनाऊंगा हूँ हूँ तो जलते हैं हॉल के तरफ बस लिखते हैं हां जाब करें कि मैं आप माट करेंगा हूँ कि आप ड्रॉग अधी।